नमस्कार दोस्तों, SARKARI JOB GYAN के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर के आया हूँ। जितने भी कैंडिडेट यहाँ पर ग्राम विकास अधिकारी के भर्ती के लिए जो है इंतजार कर रहे थे, उन सभी कैंडिडेट का जो है यहाँ पर इंतजार अब खत्म हो चुका है। बहुत ही बड़े स्तर पर वैकेंसीज निकाली गई हैं ग्राम विकास अधिकारी के पद के लिए। तीन हज़ार आठ सौ छियानवे कुल पदों पर ये वैकेंसीज रखी गई हैं। गैर अनुसूचित क्षेत्र से तीन हज़ार दो सौ बाईस पद रखे गए हैं, वहीं अनुसूचित क्षेत्र से छह सौ चौहत्तर पद यहाँ पर रखे गए हैं। सो फ्रेंड्स, ग्राम विकास अधिकारी सीधी भर्ती 2021 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैं आपके सामने ओपन कर चुका हूँ। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि इसी तरीके की अपडेट्स हम आपको इस चैनल पर देते रहते हैं। एंड इसी के साथ में फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यहाँ पर आपकी एज लिमिट क्या रखी जाएगी, आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रखा जाएगा, कब से कब तक आप इनके लिए अप्लाई कर पाएंगे, आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, आपको यहाँ पर जो पर मंथ पे स्केल दिया जाएगा, जो आपको सैलरी दी जाएगी वो कितनी दी जाएगी। सो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए अभी जानते हैं दोस्तों इस भर्ती से संबंधित पूरी अपडेट के बारे में। सो यहाँ पर सबसे पहले आप चेक कर सकते हैं, आप इनके लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे, ऑनलाइन अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। साथ ही में दोस्तों ग्राम विकास अधिकारी के पदों के लिए वैकेंसीज रखी गई है। तीन हज़ार दो सौ बाईस पदों पर ये वैकेंसीज हैं। छः सौ, सॉरी, तीन हज़ार आठ सौ छियानवे पदों पर वैकेंसीज है। गैर अनुसूचित क्षेत्र के लिए तीन हज़ार दो सौ बाईस पद रखे गए हैं, वहीं अनुसूचित क्षेत्र के लिए छः सौ चौहत्तर पद यहाँ पर रखे गए हैं। एंड इसी के साथ में चयनित अभ्यर्थियों का जिल, अभ्यर्थियों को जो जिला का आवंटन किया जाएगा उसके, उसकी भी इंफॉर्मेशन आप यहाँ से ले सक, ले सकते हैं कि किस तरीके से आपको जो है जिला आवंटित किया जाएगा, किस तरीके से आपको यहाँ पर जिला दिया जाएगा आपके फाइनल सिलेक्शन के बाद में। सो उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से ले सकते हैं। आपको जो है किसी भी एक डिस्ट्रिक्ट से अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना होगा एंड उसके बाद आप जो है उस स्टेट में अब वीडियो की पोस्ट पर जो है जॉब कर सकते हैं। एंड इसी के साथ में देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप ऑनलाइन अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं, ऑनलाइन आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर देखिए, आवेदन के सुधार हेतु पत्र स्वीकार नहीं किए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपने फॉर्म में कोई भी गलती करते हैं तो उसके बाद में आपको जो है मॉडिफिकेशन लिंक एक्टिवेट नहीं किया जाएगा। आप जो है एक बार ही अपना एप्लीकेशन फॉर्म अच्छे से सबमिट कीजिए। उसके लिए मैं आपको वीडियो बना करके दे दूंगा कि आपको किस तरीके से अपना एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, जैसे ही आपका एप्लीकेशन फॉर्म भरना स्टार्ट होंगे। सो दोस्तों उसके लिए मैं आपको जो है एक वीडियो बना करके दे दूंगा, जिसको जो है आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म अच्छे से फिलअप कर सकते हैं। सो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को जरूर दबा लें, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। आवेदन प्रक्रिया की बात कर लें तो आप जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं एस एस ओ I D के माध्यम से। S S O I D के बारे में आप सभी कैंडिडेट जानते हैं। इसी के साथ में आप जो है S S O dot Rajasthan Dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के आप इनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसी के साथ में नीचे आने पर फ्रेंड्स इस भर्ती से संबंधित अदर इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। परीक्षा शुल्क की अगर हम बात करते हैं तो चार सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ीस ली जाएगी जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट से, सॉरी जनरल कैंडिडेट से, एंड नॉन क्रिमिनल कैंडिडेट हैं उन ओबीसी वाले उनको तीन सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ीस दी जाएगी। वहीं दोस्तों दो सौ पचास रुपये S C and S T category से एप्लीकेशन फ़ीस ली जाएगी। इसी के साथ में प्रवेश पत्र की बात कर लें तो जो राज ऑनलाइन जो आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन ऑनलाइन प्रवेश पत्र जो है आपके जारी किए जाएंगे एंड ऑनलाइन ही आपकी एग्जाम होगी। एंड जो आपके एडमिट कार्ड है, जो आपके प्रवेश पत्र हैं, वो आपको जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएंगे। एंड दोस्तों एग्जाम कब होगी उसके बारे में भी मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा। यहाँ से आप जो है वैकेंसीज की पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट वाइज आप जो है वैकेंसी चेक कर सकते हैं कि कौन से डिस्ट्रिक्ट से कितनी वैकेंसीज निकाली गई हैं। इसके लिए जो है आपको ऑफिशियल notification download करना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। सो वहाँ से जो है आप अपना ऑफिशियल notification download कर सकते हैं। पूरी की पूरी वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से ले सकते हैं। टोटल वैकेंसीज जो रखी गई है दोस्तों उनकी पूरी इन्फॉर्मेशन ले पाएंगे। इसके बाद में दोस्तों थोड़ा सा नीचे आने पर आपको इस भर्ती से संबंधित और भी अदर इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं दोस्तों उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए जो है यहाँ पर दो परसेंट पद रिजर्व रखे गए हैं। दो परसेंट पद यहाँ पर जो है स्पोर्ट्स पर्सन के लिए रखे गए हैं। इसी के साथ में निःशक्त जन कैंडिडेट के लिए भी यहाँ पर स्पोर्ट्स पर्सन एंड जो हैंडीकैप्ड कैंडिडेट हैं उनके लिए भी रिजर्व रिजर्वेशन दिया गया है। इसी के साथ में दोस्तों महिलाओं के लिए भी रिजर्वेशन है। अनुसूचित क्षेत्र के अभ्यर्थियों के लिए विशेष जो आपके इसको पूरा आप एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये आपके जो है डॉक्यूमेंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा प्रोवाइड कर रहा है। सैलरी की अगर बात कर ले तो पे मैट्रिक्स लेवल सिक्स से आपको जो है पे स्केल दिया जाएगा, जो कि बहुत ही अच्छा खासा पे स्केल आपका यहाँ पर बनने वाला है। करीब करीब तीस से चालीस हज़ार रुपये के बीच में आपका स्टार्टिंग पे स्केल यहाँ पर बनेगा। एंड इसी के साथ में दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन के बारे में तो दोस्तों देखिए दस यहाँ पर अगर आपने ग्रेजुएशन आप कर रहे हैं या आ, या मतलब ग्रेजुएशन में अगर आप फाइनल में एक तरीके से अगर आप अपीयरेंस में हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही में दोस्तों आपके पास में जो है D P D P C S का कोर्स होना ज़रूरी है या फिर कंप्यूटर ऑपरेटर का कोर्स होना ज़रूरी है। अगर आपके पास में नहीं है तो आपके पास में इंजीनियरिंग में डिप्लोमा डिप्लोमा होना चाहिए, कंप्यूटर साइंस होनी चाहिए। साथ ही में दोस्तों अगर आपने R S C I T किया हुआ है तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा द्वारा अगर आपने R S C I T किया हुआ है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे। इसी के साथ में दोस्तों हिंदी में काम करने की नॉलेज आपको होनी चाहिए। एंड इसी के साथ में हम बात करते हैं अन्य योग्यता आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। राष्ट्रीयता जो आपके यहाँ नेपाल, भूटान, भारत वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तिब्बती शरणार्थी भी का इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। आयु सीमा आपकी मिनिमम अठारह और मैक्सिमम चालीस साल रखी गई है। वहीं दोस्तों S C S T category के लिए पाँच साल की छूट दी जाती है। O B C non creamy layer candidate के लिए तीन साल की गवर्नमेंट रूल्स के अनुसार छूट प्रोवाइड की जाती है। अभी बात करते हैं दोस्तों अदर इन्फॉर्मेशन के बारे में, तो जो आपका यहाँ पर पेंशन रहेगी वो भी आपको जो है यहाँ पर दी जाएगी, पेंशन भी आपकी लागू रहेगी। विवाह पंजीकरण आपको यहाँ पर सबमिट करना होगा अगर आपकी शादी हो चुकी है तो। परीक्षा शुल्क आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, जो आपसे एप्लीकेशन फीस ली जाएगी दस नौ दो हज़ार इक्कीस से नौ दस दो हज़ार इक्कीस तक आप अप्लाई कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, दस सितंबर 2021 से 9 अक्टूबर 2021 तक आप इन भर्तियों के लिए आवेदन कर सकते हैं। अपनी एप्लीकेशन फ़ीस भी इसी टाइम तक जमा करवा सकते हैं। परीक्षा का आयोजन जो आपका करवाया जाएगा, यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो आपकी परीक्षा आयोजन होगा वो दो चरणों में होगा, मतलब कि आपकी प्री एग्जाम होगी, उसके बाद में आपकी मेंस एग्जाम कंडक्ट करवाई जाएगी। जो आपकी प्री एग्जाम रहेगी दोस्तों, जो आपकी प्री एग्जाम रहेगी ये सिर्फ क्वालिफाई रहेगी, इसके नंबर जो है मेंस एग्जाम में जो है काउंट नहीं किए जाएंगे। प्री एग्जाम सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाई मार्क रहेगी। पंद्रह गुना कैंडिडेट को यहाँ पर जो है आ, सेकंड एग्जाम के लिए क्वालिफाई किया जाएगा, मतलब वैकेंसीज के पंद्रह गुना कैंडिडेट को यहाँ पर जो है क्वालिफाई किया जाएगा सेकंड एग्जाम के लिए, मतलब कि मेंस एग्जाम के लिए। अभी आप यहाँ से चेक कर सकते हैं दोस्तों, पदों के पदों पर भर्ती हेतु दो चरणों में आयोजित आयोजित की जाएगी। इसी में देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, प्रारंभिक परीक्षा केवल प्रकृति की होगी, अर्थ प्रकृति की होगी। मुख्य परीक्षा में प्रवेश के लिए घोषित किए गए अभ्यर्थियों द्वारा प्रारंभिक प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त अंकों को मुख्य परीक्षा के बाद उनका अंतिम योग्यता क्रम अवतरित करने के लिए संगणन नहीं किया जाएगा। मतलब कि आपके जो फर्स्ट एग्जाम में नंबर आएंगे उनको जो है यहाँ पर काउंट नहीं किया जाएगा। इसी के साथ में दोस्तों देखिए, यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, दिसंबर 2021 में आपकी जो आपकी प्राथमिक एग्जाम है, मतलब आपकी जो प्री एग्जाम है वो कंडक्ट करवा ली जाएगी। वहीं दोस्तों जो आपकी मुख्य परीक्षा है वो फरवरी 2022 में कंडक्ट करवाई जाएगी। मतलब कि दोस्तों पूरा का पूरा शेड्यूल फिक्स है कि आपकी एग्जाम कब कंडक्ट करवाई जाएगी, कब से कब तक आपकी भर्ती को कंप्लीट करवा दिया जाएगा। इसी के साथ में दोस्तों यहाँ पर अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए, आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म किस तरीके से सबमिट कर सकते हैं, तो उसकी भी पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दे दी गई है। इसके बारे में मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि मैं आपसे पहले ही बोल चुका हूँ कि मैं इसके लिए आपको एक वीडियो बना करके दे दूंगा जिसमें आप स्टेप बाय स्टेप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। साथ ही में दोस्तों यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि आपको जो है स्वीकार यहाँ ऑनलाइन आवेदन में संशोधन की प्रक्रिया यहाँ पर स्वीकार नहीं की जाएगी, मतलब कि आपको एक बार में अपना एप्लीकेशन फॉर्म अच्छे से सबमिट करना होगा। इसी के साथ में दोस्तों प्रमाण पत्रों की सत्यापन हेतु पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। एंड परीक्षा का पाठ्यक्रम या फिर परीक्षा की जो स्कीम है या फिर जो सिलेबस है वो आपको R S M S S B dot Rajasthan dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। एंड इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों वो है R S M dot S S B dot Rajasthan dot G O V dot in इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, जिस पर जाकर के आप इस भर्ती से संबंधित पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, आज ही के दिन मतलब कि छः तारीख के दिन ही इस नोटिस को यहाँ पर जारी किया गया है, दिनांक छः नौ दो हज़ार इक्कीस। तो बहुत ही जल्दी आपके लिए इस भर्ती से संबंधित पूरी अपडेट लेकर के आया हूँ। सो वीडियो कैसी लगी है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। फ्रेंड्स वीडियो पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। एंड अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को जरूर दबा लें, ताकि आगे आने वाली सभी लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिलती रहे। सो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद दोस्तों।